Hello friends, welcome to daily analysis of USDINR and EURINR. दोस्तों आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे WhatsApp Channel का लिंक दिया हुआ है, आप लोग लिंक क्लिक करके व्हाट्सएप ज्वाइन कीजिएगा। मार्केट आवर्स पे USDINR और EURINR के रिगार्डिंग अपडेट्स व्हाट्सएप पे मिलता रहेगा। और दोस्तों आप लोग साथ में लाइक, कमेंट और शेयर करके हम लोगों को मोटिवेट भी करते रहिएगा। दोस्तों आज इंडियन करेंसी मार्केट क्लोज था और आप लोग स्पॉट मार्केट में भी देख सकते हैं ज़्यादा मूवमेंट आज के ट्रेडिंग सेशन में नहीं था। और दोस्तों अभी हम लोग कल के लिए ट्रेड प्लान कर लेते हैं और उसके पहले बहुत ही इंपॉर्टेंट दो टॉपिक के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों ट्वेंटी सेकेंड FEB को यूएस FED का fomc मिनट्स आने वाला है और दोस्तों fomc मिनट्स USDINR और EURINR के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और दोस्तों इंडियन टाइम के अनुसार ट्वेंटी सेकेंड फरवरी के थ्री थर्टी पी एम को यूरोजोन का सीपीआई डेटा आने वाला है। और दोस्तों सीपीआई डेटा USDINR और EURINR दोनों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस हिसाब से दोस्तों ट्वेंटी सेकेंड फरवरी के पहले तक USDINR और EURINR में रेंज बाउंड वॉलेटिलिटी दिख सकता है। तो ये रहा बहुत ही इंपॉर्टेंट फर्स्ट टॉपिक। अभी हम लोग सेकेंड टॉपिक के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों हम लोग इस चैनल पे जो भी एनालिसिस करते हैं ये स्पॉट प्राइस के ऊपर होता है। और दोस्तों आप लोग वीकली या मंथली जिस भी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में ट्रेड करते हैं आप लोग जो है स्पॉट प्राइस के साथ फ्यूचर प्राइस के डिफरेंस को ध्यान में रखते हुए ट्रेड प्लान कीजिएगा। दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर स्पॉट मार्केट 82.96 और 83 के रेंज के अंदर रहता है या खुलता है तब जो है ये बनने वाला है हम लोग के लिए नो ट्रेड जोन। दोस्तों क्योंकि 82.96 और 83 का जो रेंज है इसमें बाय और सेल को लेकर कोई भी क्लैरिटी नहीं है और उसी हिसाब से ये कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए नो ट्रेड जोन बनने वाला है। और दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर स्पॉट मार्केट 83 के ऊपर सस्टेन करता है और उसके ऊपर ट्रेड करता है तब जो है हम लोग हायर लेवल के लिए टारगेट कर सकते हैं। और उसी हिसाब से दोस्तों 83 के ऊपर हम लोग का फर्स्ट टारगेट होने वाला है 83.05, 83.05 के ऊपर हम लोग का नेक्स्ट टारगेट होने वाला है 83.10, 10 के ऊपर 83.13, 83.13 के ऊपर 83.15 कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए फाइनल टारगेट होने वाला है। दोस्तों वन आवर के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं 83.05 का जो लेवल है ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है और उसी हिसाब से दोस्तों 83.05 के लेवल से रिवर्सल भी दिख सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों अगर आप लोग 83 के लेवल पे बाय करते हैं तब जो है आप लोग 83.05 के लेवल पे ट्रेड को एग्जिट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर प्राइस फिर से 83.05 के ऊपर सस्टेन करता है और उसके ऊपर 15 मिनट्स का बुलिश कैंडल फॉर्म करता है तभी जाकर हायर लेवल के लिए टारगेट कर सकते हैं। दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर स्पॉट मार्केट 83.05 के ऊपर सस्टेन करता है तभी जाकर हम लोग 83 का कॉल बाय कर सकते हैं और अपने रिस्क रिवार्ड रेशियो के हिसाब से प्लानिंग करके कल के ही ट्रेडिंग सेशन में एग्जिट कर सकते हैं। और दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर स्पॉट मार्केट 82.96 के नीचे चला जाता है तब जो है हम लोग सेल कर सकते हैं और उसी हिसाब से 82.96 के नीचे हम लोग का फर्स्ट टारगेट होने वाला है 82.92। दोस्तों अगर आप लोग 82.96 के नीचे सेल करते हैं तब जो है आप लोग 82.92 के लेवल पे ट्रेड को एग्जिट कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों 82.92 के लेवल पे प्राइस को फिर से सपोर्ट मिल सकता है और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर 82.92 का सपोर्ट ब्रेक हो जाता है और उसके नीचे बेरिश कैंडल फॉर्म होता है तभी जाकर हम लोग डाउन साइड के लिए टारगेट कर सकते हैं। और उसी हिसाब से 82.92 के नीचे 82.87 बनने वाला है फर्स्ट टारगेट, 82.87 के नीचे 82.83 बनने वाला है सेकेंड टारगेट। और अगर प्राइस 82.83 के भी नीचे जाता है तब जो है 82.78 के लेवल तक डाउन साइड के लिए टारगेट कर सकते हैं। और दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर स्पॉट मार्केट 82.92 के नीचे जाता है तब जो है हम लोग 83 का पुट बाय कर सकते हैं और अपने रिस्क रिवार्ड रेशियो के हिसाब से प्लानिंग करके कल के ही ट्रेडिंग सेशन में एग्जिट कर सकते हैं। तो ये रहा कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए USDINR का कंप्लीट एनालिसिस। अभी हम लोग कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए EURINR का एनालिसिस कर लेते हैं। INR के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं 82.40 से 82.60 का जो रेंज है ये EURINR के लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन बन गया है। दोस्तों हम लोग वन आवर के चार्ट पे देख सकते हैं इस रेंज से प्राइस को मल्टीपल टाइम्स रेजिस्टेंस मिला है और उसी हिसाब से दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर प्राइस 89.40 के नीचे खुलता है तब जो है हम लोग सेल कर सकते हैं और उसी हिसाब से 89.40 के नीचे हम लोग का फर्स्ट टारगेट होने वाला है 89.20, 89.20 के नीचे 89, 89 के नीचे 88.80 और अगर प्राइस 88.80 के भी नीचे जाता है तब जो है हम लोग डाउन साइड 88.60 के लिए टारगेट कर सकते हैं। और दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर प्राइस 89.60 के ऊपर सस्टेन करता है तब जो है हम लोग हायर लेवल के लिए टारगेट कर सकते हैं और उसी हिसाब से 89.60 के ऊपर 89.80 बनने वाला है फर्स्ट टारगेट, 89.80 के ऊपर 90 बनने वाला है सेकेंड टारगेट और अगर प्राइस 90 के भी ऊपर जाता है तब जो है 90.20 के लेवल तक ट्रेल कर सकते हैं। तो ये रहा कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए EURINR का कंप्लीट एनालिसिस। दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे free Upstox demat account का लिंक दिया हुआ है। अगर आप लोग हमारे लिंक से free demat account open करते हैं तब जो है आप लोग हमारे प्रीमियम ग्रुप का हिस्सा बन सकते हैं। दोस्तों प्रीमियम ग्रुप पे डेली बेसिस पे आप लोगों को लाइव इंट्राडे लेवल्स मिलने वाला है और उसी हिसाब से दोस्तों आप लोग अपस्टॉक्स डीमेट अकाउंट का लिंक चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। आशा करता हूँ आज के एनालिसिस आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। Thanks for watching the video.